नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? संडे Motivation Mantra में सुबह के सात बज गए हैं और हम जुड़ गए हैं एक बार फिर। और आज इस Motivation Mantra में मैं आपको बताने जा रहा हूं कुछ अलग ही तरह की बात। जी हाँ, आपने OTT प्लेटफॉर्म्स के बारे में सुना होगा और लोगों से बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी इसके बारे में सुना होगा कि OTT platform जो है वो न्यूडिटी फैला रहे हैं, अब्यूजिव लैंग्वेज है, इस पर कंट्रोल होना चाहिए, ऐसी ऐसी बातें आपने सुनी होंगी। लेकिन जब हम OTT platform की बात करते हैं या किसी भी प्लेटफॉर्म की बात करते हैं तो एक बात मैं आपको समझाऊं, कोई भी चीज़ अच्छी या बुरी नहीं है। सिर्फ एक बात है कि आप उसका उपयोग किस तरह से कर रहे हैं। OTT platform पर नेटफ्लिक्स अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो हाल ही में मुझे OTT में एक खजाना मिला जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। नेटफ्लिक्स में डॉक्यूमेंट्रीज जो है सेगमेंट, उसमें जाइए और कमाल की डॉक्यूमेंट्रीज आपको मिलेंगी देखने के लिए जो आपके जीवन को बदल सकती हैं आज और यहीं। कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्रीज के नाम मैं आपको बता रहा हूं। नेटफ्लिक्स अगर आपके पास है तो उन्हें देख डालिए और अगर नहीं है तो सब्सक्राइब करके देख डालिए। सबसे पहला जो प्रोग्राम आप देख सकते हैं यह है द माइंड एक्सप्लेन्ड। मनुष्य के दिमाग और उससे संबंधित बातों को समझना हो तो ये अपने आप में कमाल का एक प्रोग्राम है, एक सीरीज है जिसे आपको देखना चाहिए, द माइंड एक्सप्लेन्ड। एक दूसरा जो सीरीज आप देख सकते हैं वो है the social dilemma. Social dilemma नाम की जो सीरीज है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बेस्ड है कि किस तरह से आपको सोशल मीडिया के जाल में फंसाया जा रहा है और कितना एडिक्टिव ये है और इसके क्या नुकसान और फायदे हो सकते हैं। फिर एक कमाल की सीरीज आप देख सकते हैं ट्रस्ट नो वन। एक शानदार सीरीज आप देख सकते हैं द प्ले बुक। तो ये बहुत प्यारा सीरीज है और इसका टैगलाइन ही है the coaches rule for life, जीवन के नियम आप इसमें देख सकते हैं। फिर एक बहुत महत्वपूर्ण सीरीज आप देख सकते हैं गेट स्मार्ट विद मनी, पैसे का मनोविज्ञान, पैसा कैसे काम करता है, इसमें आपको सीखने के लिए मिलेगा। और एक कमाल की सीरीज आप देख सकते हैं वो है the minimalist, less is now. Minimalist नाम की जो सीरीज है ये आपको बताएगी कि कम में जीवन कैसे जिया जाए। कम का मतलब ये है कि ये जीवन जहां पर मैं दिल मांगे मोर का टैगलाइन हम साथ में लिए घूम रहे हैं, जो भी चीज़ हमारे पास है वो हमको कम दिखाई पड़ रही है। अगर आपके पास एक आईफोन का वर्जन है तो अगले आईफोन के वर्जन का आप इंतज़ार कर रहे हैं, चार कपड़े हैं तो पांचवां खरीदने आप जा रहे हैं, एक घर है तो दूसरे की लालसा है। ऐसे समय में मिनिमलिस्ट थियरी जो है वो कम में जीवन जीने की कला सिखाती है। बुद्धिज्म, जैनिज्म और कई इंडियन फिलोसॉफी इस पर पहले ही काम कर चुके हैं कि कम से कम में शानदार जीवन कैसे जिया जा सकता है। एक प्यारी सी कहानी मैंने कहीं सुनी थी कि एक बार एक व्यक्ति एक मंक के पास आता है, बुद्धिस्ट मंक के पास में, और उसको पता होता है कि बहुत रिनाउंड, बहुत जाने माने वो हैं। उनसे मिलने जब वो जाता है तो देखता है उसके घर में साधन ही नहीं है।
वो जो आदमी मिलने आया हुआ होता है वो एक ट्रेवलर होता है, उसके पास बस एक बैग होता है। तो वो मंक से पूछते हैं आपके पास तो कोई साधन ही नहीं है। तो मंक उनसे पूछता है कि आपके पास भी तो कोई साधन नहीं है। वो व्यक्ति कहता है I am a traveller, मैं एक यात्री हूँ, मेरे पास सामान की ज़रूरत क्या है। तो बुद्धिस्ट मंक भी कहते हैं सो एज I, मतलब मैं भी तो एक ट्रैवलर हूँ, मैं भी एक यात्री हूँ और इस दुनिया की यात्रा में आया हूँ, ऐसे में बहुत सारे साधनों की क्या ज़रूरत है। मिनिमलिस्ट थियरी आप देखें, आपको समझ में आएगी और जीवन जीने का नज़रिया बदल जाएगा। Last but not least, 100 humans एक सीरीज नई नेटफ्लिक्स पर आपको देखने के लिए मिलेगी। ये कई ऐसी पुरानी मान्यताओं को बदल देगी आपके जहन में जिसको अभी तक आप मानते आए थे कि ऐसा होगा। 100 ह्यूमंस को जुटाया गया है और एक बिल्डिंग में इन पर अलग-अलग साइंटिफिक प्रयोग किए जा रहे हैं। साइकोलॉजिकल जो है प्रयोग यहाँ पर हो रहे हैं, फिजिकल प्रयोग यहाँ पर हो रहे हैं और हर एक क्वेश्चन का आंसर दिया जा रहा है जो मनुष्य से संबंधित है। देख डालिए इन सीरीज को और बदल डालिए अपने जीवन को। जुड़े रहिए आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से। नमस्कार।